तो फाइनली थालापती वीजय की The Greatest of All Time Movie OTT पे रिलीज हो चुकी है और आज की इस वीडियो में लोग इसी मुवी के कई सारे डेल्स के बारे में तो बात करेंगे ही करेंगे अगर हम लोग इस मुवी के VFX पार्ट को और बाकी की कुछ चीज़ों को साइड में कर दे तो फिर यहाँ पे यह काफी अच्छी मुवी है यह काफी अच्छी मुवी है जश्ट बिकॉज इस मुवी का विलन ने मैं मैंनन की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ, जीवन, I mean की संजय की, I mean हमने इससे पहले भी ऐसी मूविस देखी है, जिसमें बाप बेटे पहले तो एक दूसरे के खिलाफ रहते हैं, and then जब बाप फिर बेटे को सच्चाई का मालूम पढ़ते हैं, और वि कर सकता है, क्योंकि दोनों ही सेट्स में काम करते हैं, और गांधी तो हीरो है ही, बट मुवी के पोस्ट क्रेडिट सीन में अपने को मालूम पढ़ता है कि अच्छा, यह तो क्लोन है, और ऐसा हो सकता है कि इसके अंदर संजय ने, मेरा मतलब है कि रियल जीवन ने, इस क्लो जादा अटेंशन टू डीटेल दी है, तो यहां पर मुवी में 2008 की टाइम लाइन चल रही है, तो अगर आप पर यहाद होगा, तो फिर उस टाइम पर जाद अतर लोग आईपोन यह सब यूज नहीं करते थे, सैमसेंग को उस टाइम पर एक प्रीनियम फोन माना जाता था, तो यहाँ पर तो अटेंशन टू डीटेल है, यह साथ ही में यहाँ पर इस सीन में भी, यह लोग जी ट्रेन की फूटेज देख रहे हैं, यह भी ओल्ड मॉडल के कम्प्यूटर्स है, जो कि most of उस टाइम पर यूज किया जाता था, इसके लावे यहाँ पर बैंक आप में जब CCTV फूटेज यह लोग यहाँ पर देखते रहते हैं, तो फिर यह ओफिसर कैसेट को अंदर डालता है, उसके बाद में हॉस्पिटल का CCTV फूटेज देखते हैं, और आपको यह तो पते होगा कि पहले के टाइम पर कैसेट को जाता तर यूज किया जाता था, इन फैट ग आपको नहीं पता तो फिर यह साउथ के वेल नोन एक्टर है, और साथ ही में तमिल नाडू लेशिसलेटिव एसेम्बली के पॉर्म और लीडर भी थे, तो उन्हीं को ट्रिब्यूट देने के लिए यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि वी मिस्यू कैटन, और हाँ उनके नाम म और अगर आपने इस मुवी का हिंदी डब वर्जन देखे तो फिर आपको शायद सी पता होगा कि मुवी के एंड में भी वीजय कान्त का जिक्र होता है, जहां पर सिवाकार्ति के हिंदी डब में रोहिट शेटी का नाम लेते हैं, यथा रोहिट शेटी की फिल्म बनाने न बटे आपे इस मुवी के इंट्रो में अपने को विजय थालापती के सोला से भी जादा मुवी के लुक्स देखने को मिले हैं और अगर मैं बात करूँ सबी मुवी के बारे में तो फरियाएप सबसे पहले ये लुक के नलाया ठिरकू मुवी का जहां पर वीजय धलापती का ओ Ό presidency जिसके बाद में ये लुक है क५ुवए इसी तरह से इस movie के अंदर थालापती विजय के उनकी movies से कई सारे references है anyways यहाँ पर आपने लोग सुनते हैं कि कहांदी ने 68 international operations successfully complete किये है और अगर आप movie के अंदर notice करते तो फिर movie के अंदर अपने को कई बार 68 number का reference मिला है सबसे पहले तो यहाँ पर 68 international operations इसके बाद में इस बार का नाम बार 68 है जो कि थालापती विजय के 68th movie का reference है जहाँ पर 68 थालापती विजय के 68th movie का reference और यहाँ पर 1974 reference है थालापती विजय के date of birth का इसके अलावे यहाँ पर जो अपने को यंग जीवन का first look मिलता है तो फिर यहाँ पर भी उसके number पर T68 लिखा हुआ है मतलब थालापती 68 एंद हा वैसे इस बार में आप पर रेखा कभी photo notice कर सकते हो अगली चीज के बार में बात करें तो फिर यहाँ पर इस scene में अपने को गांधी पूजा करते हुए देखने को मिलता है तो यह reference था थालापती विजय की Marcel movie का जापर Marcel movie में थालापती विजय का look कुछ ऐसा ही था एंड़ा इस scene में गांधी की wife यह बोलती है कि इसका 8 बजे स्कूल है सारे 6 बजे से तयार करा के बिठा दिया कि अनुका 4 बजे का appointment है डॉक्टर के पास में सुनो गांधी अनुका 4 बजे का appointment है याद है ना तो में भी आपने को मालूम पड़ता है कि यही वो डॉक्टर है जिसके साथ में अनुका appointment था लेकिन शायद ही आपने नूटिस किया होगा कि Makers ने अपने को इस स्थीन के पहली अपने को बता दिया है कि सुनील की वाइफ डॉक्टर है जो कि यहां पर इस सीन में देख सकते हैं कि यहां पर घर के नेम प्लेट पर लिखा है डॉक्टर राधी का सुनील हां है तो यह एकदम छोटी सी डीटेल लेकिन काफी अच्छी है एनिवेज मूवी के इस सीन में हम लोग गांधी को च्विंगम खाते हुए देखते हैं जो कि सेम स्टैल में थालापाती वीजय ने अपनी कई सारी मूवी में और भी ऐसी कई सारी मूवी में ना हम लोगने मूवी के अंदर यह देखा है कि जीव में वापस से आता है घर पे तो फिर यहाँ पे उसके घर में और इसलिए उसके कमरे में स्पैडर में नोवे हों का पोश्टर लगा हुआ है इसके अलावा इस मूवी के अंदर आपको एमिशन इंपॉसिबल का रेफ्रेंस तो पता ही चल गया होगा जहां पे गांधी अप थालापती विजे ने अपनी नई पार्टी बनाई है और अभी दोज़ार चबीस में नाड़ो में होने वाले चुनाव में वह खड़े भी होने वाले है तो इस चीज के लिए भी मूवी के अंदर डाली है सबसे पहले तो यहाँ पर गांधी का साला जब ट्राफिक पुलि किया होगा लेकिन इसी सीन में अपने को एक और चीज दिखाई गई है जो कि काफी अच्छी चीज है यहाँ पर जब गांधी का साला जब अपने पॉलिटिकल कनेक्शन की वाज़े से और अपनी पहचान के वज़े से गलत काम करने के बावजूद बचने की कोशिश करता ह तो फिर यहाँ पर गांधी बोलता है कि इससे छोड़ना मत और इससे अच्छे से फाइन लेना तो यहाँ पर मेकर्ष ने काफी स्मार्ट ली दिखाने की कोशिश किये कि जब थालापती वीजे सीम बनेंगे तो ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है कि कोई अपनी पॉलिटि 27 cm 2026 अब I don't think so कि आप में से किसी को यह समझानी की जरूत होगी कि इसका मतलब क्या है बट मैं समझा देता हूँ कि यह गाड़ी तमिल लाडू 2026 के सीम की है मेकर्ष ने यह चीज़ शो करने के लिए यहाँ पर यह नंबर प्लेट डाला है इसके अलावा मुवी के अंदर रिजन के के बारें बात पर हो तो फिर यहां पे इस सीन में लोग देख सकते ह bhta यहां इंक्स डीटूल की बात करें तो फिर मुवी की एंडिंग में इस मैच की ऑडेंस में एक छीणी के के फॉन में हम लोग सूरिया का फोट देखने को मिलता है जो की मुवी का पोश्टर है इसके अलावा यहाँ पर आपको भी मुवी का रहे भी कुतु सॉंग का तो रेफ्रेंस पता ही होगा अब मैं मूवी के पोस्ट क्रेडिट सीन के बारे बात करूँ तो फिर हो सकते कि आप मैंसे कई लोगों को यह लगे कि यह मूवी के किसी को लगे कि यह सीन मूवी के मिडल का कहिक है जहां पे जहां पे जीवन का गांधी के गर जाने से पहले का कोई यह सीन होगा अब मैं ये इसलिए clear कर रहा हूँ क्योंकि मैंने कुछ लोगों की मुसे सुना की ये movie के किसी beach का scene है जो कि अपने को post credit scene में दिखाया गया है well ये movie में G1 के मरने के बाद का ही event है जहाँ पे Sanjay Gandhi के second clone को Gandhi के पाद बेजने की तैयारी कर रहा है अब इसके पीछे दो reason से पहला ये कि जब Sanjay अपनी lab में जाते तो फिर आपे उसके clone के नीचे लिखा हुआ है cloning G1 03 तो इसी से अपने को ये मालूम पढ़ जाता है कि ये G1 का second clone है और जो Gandhi के आतों मरा वो first clone था तो most probably early photo इनके पास में इसी time पे आई होगी और most probably इन लोगों ने Gandhi का photo इसी scene के time पे कहीं पिल लिया होगा जब Gandhi G1 से मिलने आता है और एक और चीज़ इसी scene के बाद में जीवन Gandhi के साथ में इंडिया चले जाता है तो G1 को संजे से मिलने का time ही नहीं मिला और यह सवाल ही नहीं पैदा हो था कि यहाँ पी मिलने के बाद में G1 संजे से यह पूछे तो यह movie की continuity का ही post credit scene है तो यही सब details और references थे जो कि मैंने the greatest of all time movie में notice किये बाकि आप बता आपको क्या लगता है आपने consequence details को notice किया चैनल पे ने हो चैनल सब्स्राइब कर देना भाई और अगर आपने अब तक मेरी यह आली वीडियोज नहीं देखी तो इसे भी चेकाट जरूर कर लेना मिलूंगा मैं आपको अगली वीडियो में तब तक के लिए टड़ा